केंद्र सरकार ने स्पष्ट रूप से एयरलाइंस को निर्देश दिए हैं कि लॉकडाउन में रद्द किए गए हवाई टिकटों के रिफंड के लिए डी जी सी ए के निर्देशानुसार पालन करना जरूरी है। नागपुर के हरिहर पांडे ने एयरलाइंस के क्रेडिट सेल को लेकर केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों के साथ लगातार पत्राचार किया था।
उन्होंने प्रधानमंत्री कार्यालय और कानूनी सलाह के लिए कानून मंत्रालय को भी पत्र भेजा था। पी एम ओ और कानून मंत्रालय ने पांडे के पत्र को गंभीरता से लिया। उपभोक्ताओं की क्रेडिट सेल के नाम पर एयरलाइनों द्वारा अटकाई गई राशि को लेकर राहत देने के लिए डी जी सी ए के माध्यम से परिपत्रक जारी किया है। पांडे को पी एम ओ से प्राप्त पत्र में कहा गया कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के दिनांक एक अक्टूबर दो हज़ार बीस आदेशानुसार डी जी सी ए के सात अक्टूबर को जारी परिपत्र में स्पष्ट निर्देश दिए गए हैं। इस आदेश का संदर्भ लॉकडाउन के कारण रद्द किए गए हवाई टिकटों के रिफंड के लिए है। वहीं कानूनी सहायता मंत्रालय ने कहा कि यदि एयरलाइन अपने दायित्वों को पूरा करने में विफल रहती है तो यात्री वैधानिक न्यायाधिकरणों के साथ मामला उठाने के लिए स्वतंत्र है। इन पत्रों से लाखों क्रेडिट सेल धारकों को लाभ होगा। पांडे ने राष्ट्रपति सचिवालय सहित कई विभागों को भी पत्र लिखा था। साथ ही संसद के मानसून सत्र के दौरान दो सौ पचास सांसदों से अपना ध्यान आकर्षित करने का अनुरोध किया था। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद डी जी सी ए और पी एम ओ ने भी रिफंड पर स्पष्ट कर दिया था कि डी जी सी ए के निर्देशों का पालन करना एयरलाइंस की जिम्मेदारी है। क्रेडिट सेल धारकों को अब उम्मीद है कि एयरलाइंस इस आदेश का पालन करेगी।
क्रेडिट सेल के बारे में हमने पंतप्रधान मोदी साहब को इस इसके पहले चार पत्र लिखे हैं। पहले तीन पत्र उन्होंने डी जी सी ए को भेजे, एम ओ सी ए को भेजे, उसके बाद में गो एयर को भी भेजे हैं। लेकिन अभी चौथे पत्र में जो हमें रिप्लाई मिला है पी एम मोदी साहब की तरफ से, उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का एक अक्टूबर का ऑर्डर, उसके बाद में वो ऑर्डर के बाद में डी जी सी ए ने जो भी निर्देश दिए हैं वो सात अक्टूबर को जारी किए हुए हैं। उस निर्देश के अनुसार सभी एयरलाइंस ने, ऐसा ही नहीं गो एयर ही नहीं तो सभी एयरलाइंस ने वो पैसे वापस करना चाहिए, लेकिन गो एयर ने अभी तक हमारे पैसे वापस नहीं किए हैं। अभी हम ऐसा सोच रहे हैं कि गो एयर के खिलाफ कोर्ट की अवमानना हो रही है, ऐसी याचिका डाली कि क्या, क्योंकि हमें अभी दो चार दिन पहले एक पत्र कानून मंत्रालय की तरफ से आया है कि आप भारत की न्याय व्यवस्था के हिसाब से आप कुछ भी एक्शन ले सकते हो, इसलिए गो एयर के खिलाफ आप एक्शन ले सकते हो। हम गो एयर से फिर से अपील करना चाहते हैं, आपके माध्यम से गो एयर से फिर से अपील करना चाहते हैं कि गो एयर कुछ समय हमें दे के वो अपना पैसा वापस करे, हमारा पैसा वापस करे, नहीं तो हम कोर्ट में जाए, फिर से कोर्ट में जाएंगे।